Hello guys, welcome back to PC wale YouTube channel. And मैंने पिछले साल एक वीडियो डाली थी टॉप 5 gaming mice के ऊपर, एंड इस साल अगेन नया साल है, नए माउस आ चुके हैं, नए प्रोडक्ट्स आ चुके हैं मार्केट में। मार्केट का पूरा ट्रेंड चेंज हो, हो चुका है तुम्हारी gaming mice को लेके। कुछ लोगों को जो है वो अब ultra light, ultra light weight mouse जो है वो चाहिए, नए टाइप के माउस आ चुके हैं, wireless का ट्रेंड जो है वो बहुत बढ़ चुका है। तो हम उन सब चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो अब जो है वो मैं आपको कुछ नए माइस जो है वो सजेस्ट करने वाला हूँ। पुराने कई ऑप्शन जो है मैंने पिछली वीडियो में बताए थे वो जा चुके हैं, वो नहीं मिलने वाले अब आपको। तो उनकी जगह पर नए मॉडल्स, आप चाहे एक बजट गेमर हो जिसको एक सस्ता माउस चाहिए, या फिर आप थोड़े एक high end to mid range, मतलब जो थोड़ा अच्छा खासा खर्चा कर सकता है gaming mouse पे, वो हो, तो दोनों के लिए जो है मैं पूरे माउस आपको बताऊंगा। लो एंड से एकदम हाई एंड की तरफ अपन लोग जाएंगे। तो यहाँ पे देखो मैं उन प्रोडक्ट्स को ले रहा हूँ जो कि आपको ईजिली India में मिल जाएंगे। कई ऐसे माइस होंगे, कई ऐसे प्रोडक्ट्स होंगे जो कि आप इंग्लिश चैनल्स में देखोगे, बट वो India में अवेलेबल होना उनका मुश्किल है, या फिर वो गिने चुने किसी वेबसाइट्स में मिलेंगे, तो उनको जो है वो मैं इंक्लूड नहीं कर रहा। अगर आपको मिल जाते हैं देन वेल एंड गुड, ठीक है, ले लो। लेकिन अगर नहीं मिलते मैं उन्हीं को रिकमेंड कर रहा हूँ जो कि आसानी से मिल जाए, क्योंकि अवेलेबिलिटी इस क्रूशियल टाइम में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ लोगों को जीपीयू नहीं मिल रहा है और आपको एक्सक्लूसिव माउस चाहिए, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ होगी। देखो आप सबसे सस्ते वाले बजट के लिए बंदे के लिए जाते हैं जो कि जिसका बजट एकदम कम है। अगर आप 500, 700, हज़ार रुपये के आसपास जो है वो माउस ढूंढ रहे हो, मैं बोलूँगा भाई मत लो। तुमको मार्केट में इस टाइप के कई माउस मिलेंगे। ये जो भी जिंक टेक्नोलॉजीज का ये रोबोट जैसा डिसेप्टिकॉन जैसा दिखने वाला माउस है जो कि तुम्हें रात को ट्रांसफॉर्म होकर किल कर देगा, या फिर ये रेड गियर का है, या फिर तुम्हें ये दिख रहा है रेड गियर का ए ट्वेंटी, या लेनोवो का ये दिख रहा है अजीब सा, पता नहीं क्यों उसमें इतनी सारी लाइन्स बना रखी हैं, ठीक है। या फिर तुम्हें कॉस्मिक बाइट के दिख रहे हैं, तुम्हें एंट ई स्पोर्ट्स के दिखेंगे, ये क्वांटम, पता नहीं कौन कौन सी कंपनीज है, कुछ भी नाम रखा हुआ है। तुम्हें कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम 500, 700, हज़ार रुपये के अंदर ढूंढ रहे हो, लेने की जरूरत नहीं है। उस पैसे को रखो, अकाउंट में रखो, बैंक के अंदर रखो। जब तुम्हारा बजट थोड़ा बढ़ जाए तो जो सबसे अच्छा माउस मैं यहाँ पे रिकमेंड कर रहा हूँ वो रिकमेंड कर रहा हूँ मैं Corsair का Katar pro। लेना है तो ये लो, वरना मत लो, ठीक है, क्योंकि इससे लो एंड जो भी माउस लोगे ना उसमें सेंस नहीं बनाएगा लेने का, ठीक है। अब देखो ये 1700 का यहाँ पे दिखा रहा है। अब आप बोलोगे भाई तू तो 500 हज़ार से सीधा 1500 1700 ले गया, तो मेरी बात सुनो, ये यहाँ पे अभी इसकी नॉर्मल प्राइस 1500 1700 दिखा रहा है, पर ये ईजिली तुम देख सकते हो डील में जो है वो 1400 के आसपास का जो है वो तुम्हें देखने को मिल जाएगा। कभी कभी 1200 का भी देखने को मिलता है, कुछ दिन पहले डील में आराम से था, ठीक है। ये बहुत अच्छा माउस है। इसकी जगह पे जो पुराना माउस था, ठीक है, लेना है, इसकी जगह मैं एक और ऑल्टरनेटिव दे रहा हूँ। ये पहला माउस है अपनी लिस्ट का सबसे सस्ता माउस और सबसे बेहतरीन माउस है। इसकी जगह अगर तुमने कुछ और ले लिया तो फिर मतलब कि गलत कर रहे हो तुम। इसकी जगह पे अगर कुछ लेना ही है तो ये ले सकते हो, लॉजिटेक का G one O two light sync. ये वाला जो है ये प्रोडिजी वाला नहीं है, ये लाइट सिंक है, इसके अंदर डबल क्लिक इशू नहीं है। मैं इस वीडियो को इसी माउस को यूज़ करके बना रहा हूँ। मैंने ये खुद लिया था टेस्ट करने के लिए कि डबल क्लिक इशूज आते नहीं आते, अभी तक तो मुझे नहीं आए, मुझे कुछ महीने हो चुके हैं इसको यूज़ करके, बट अगेन फ्यूचर में आएंगे तो मैं कमेंट सेक्शन में जो है पिन कर दूंगा, पर अभी नहीं आए, ठीक है। लेकिन इस माउस को जब तुम ले रहे हो, ये भी देखो 1500 के आसपास का दिखा रहा है, बट सेल में लोगों ने इसको 1100 1200 का भी लिया है, ठीक है। तुम देख सकते हो इसकी प्राइस जो है वो डाउन रहती है कॉन्स्टेंटली, कई बार बहुत डाउन रहती है। लोगों ने इसका व्हाइट मॉडल लिया है, बहुत बार सेल में लोगों ने इसको सस्ते में लिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट अगेन ये बहुत पुराना हो चुका है माउस, चांसेस हैं कि तुम्हें डबल क्लिक इशू आएंगे। मैं बोलता हूँ उतना झंझट करना ही क्यों, लेना है गो विद कॉर्सेयर। नाउ इसका सबसे बढ़िया फीचर जो है वो ये है कि पहली बात तो ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, ठीक है। आरजीबी तो तुमको देखने को मिल रही है, कॉर्सेयर जैसे ब्रांड की तरफ से है, अच्छा खासा इसके अंदर पिक्सार्ट का सेंसर है, ठीक है। कॉर्सेयर का आईक्यू सपोर्टेड है, अच्छा खासा डिज़ाइन है, तुम्हें कुछ ऐसा नहीं मिल रहा कि जो तुम्हें अनकंफर्टेबल लगे। माउस जो है वो बहुत ही ज़्यादा डिसेंट है, तुम देख सकते हो कि 69 ग्राम्स का इसका वेट है। और आजकल जो ट्रेंड चल रहा है ना अल्ट्रा लाइट वेट का माउस का, वो जो है वो इसके लिए उसमें जो है वो ये अच्छे से बैठता है, उस उस ट्रेंड में जो है ये फिट होता है और ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो कहीं से तुम्हें अगर Corsair Katar pro नहीं मिल रहा या फिर इतना बजट नहीं है कि तुम 1700 या फिर सेल में इसकी जो 1400 के आसपास 1300 1400 जो प्राइस रहती है वो ना ले पाओ, तो फिर तुम मजबूरी में जो है वो G 102 ले सकते हो, 1100 के आसपास अगर तुम्हें मिल जाता है, 1100 1200 के आसपास, ठीक है। वरना ये ये Corsair Katar pro प्लीज़ अगर लेना है यही लो, ठीक है। सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में होंगे, कोई भी माउस लेना है सब मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उससे चैनल को सपोर्ट मिलता है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए अमेजॉन के लिंक से लोगे तो। नाउ अगला माउस जो है यहाँ पे G 304 मैं बता रहा हूँ, ये 3295 का मिलेगा। वैसे तो मैं G 305 बता रहा था, पर वो G 305 मुझे आसानी से मिला नहीं, ठीक है। G 305 अच्छा खासा है, लेकिन ये G 304 भी अच्छा माउस है, wireless है, लाइट वेट है, इतना कुछ हैवी नहीं है, बहुत अच्छा खासा सेंसर है इसके अंदर लॉजिटेक का। जिन लोग को सस्ते में wireless चाहिए, अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए, सस्ते में क्या ये तो कुछ ज़्यादा ही अच्छी प्राइस में मिल रहा है, ठीक है। तो मैं तुमको बोलूँगा कि ये एक अच्छा ऑप्शन है अगर तुम्हें wireless में चाहिए तो। ये बस मैंने ऐसे ही बीच में ऐड कर दिया क्योंकि कुछ wireless वाले लोग होते हैं ना जिनको wireless चाहिए रहता है, तो ये उनके लिए। तो अगर तुमको चाहिए तो ये तुम कंसिडर कर सकते हो G 304, वरना एक G 305 भी आता है, वो चेक करना, ठीक है, वो लेटेस्ट वर्जन है। नाउ बढ़ते हैं अपने सेकंड ऑप्शन की तरफ। तो सेकंड ऑप्शन है जो है अपना razer का Viper Mini, thirty six ninety nine का दिख रहा है, लेकिन ये जो है तुम्हें सेल में ईजिली जो है वो तुम्हें कई बार ये जो है वो 2299 का भी ये बीच में सेल में गया, 2299, देख रहे हो कितना सस्ता। वरना ये थोड़ा बहुत और सस्ता जो है वो इससे देखने को तुम्हें आसानी से सेल में मिल जाएगा। ये इसकी रेगुलर प्राइस है, अगर तुम्हें रेगुलर प्राइस में भी लेना है कोई दिक्कत की बात नहीं है। razer जैसे ब्रांड की तरफ से आता है, ठीक है, आर जी बी वार जी बी तुम्हें सब कुछ मिल जाती है, अच्छा सेंसर है, अच्छे खासे इसके अंदर स्विचेस देखने को मिल जाते हैं। लॉजिटेक के लॉजिटेक की तरह तुम्हें इसके अंदर डबल क्लिक इश्यूज नहीं देखने को मिलने वाले। तो अगर तुम एक light weight mouse देख रहे हो, एक अच्छा खासा ब्रांड की तरफ से देख रहे हो जो कि तुम्हें जो है वो अच्छी खासी गेमिंग करवा दे, अगर तुम कॉम्पिटिटिव गेम्स खेलते हो, then Razer Viper Mini तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन होने वाला है। ना बढ़ते हैं थोड़ा आगे बजट में, तो यहाँ पे देखो तुम्हें 4000 के आसपास या फिर 4200 के आसपास, देखो इसका यहाँ पे प्राइस नहीं दिखा रहा बट मैं तुमको दिखा देता हूँ। सी ऑल बाइंग ऑप्शन में जैसे तुम क्लिक करोगे तुम्हें यहाँ पे दिख जाएगा 4299 के आसपास का ये जो माउस तुम्हें देखने को मिल जाएगा। तुम ऐड टू कार्ट करके इसको बाय कर सकते हो। Now ROG Keris, इसका मैंने डेडिकेटेड रिव्यू भी डाला हुआ है चैनल पे, जाके उसको चेकआउट करो, तुम्हें इसकी सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। ये भी जो है वो बहुत light weight mouse है, इसका भी वेट 69-70 ग्राम्स के आसपास है, जो कि बहुत अच्छा वेट है, अच्छा खासा वेट है। अंदर से ये हनीकॉम्ब शेल डिजाइन के साथ आता है। इसकी सबसे बेस्ट चीज़ जो मुझे लगी, पहली बात तो देखो इसके अंदर तुम्हें जो है वो सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि तुम्हें चाहिए। अच्छा सेंसर मिलता है, लाइट वेट, केबल इसकी पैराकॉर्ड है अच्छी खासी, मतलब कि तुम्हें केबल ड्रैग जो होता है वो उतना होगा नहीं, है ना। माउस अगर तुम बड़े बड़े फ्लिक्स वगैरह मारते हो, कुछ भी मूवमेंट करते हो, तुम्हें वो ड्रैग नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अंदर स्वैपेबल स्विचेस है, मतलब तुम इस माउस के स्विचेस निकाल सकते हो। जैसे कीबोर्ड में होता है ना कि Cherry M X brown, Cherry M X, तुम अलग अलग स्विचेस लगाते हो, गेटेरॉन के स्विचेस हो गए, तुम्हारे केल के स्विचेस हो गए, ओटेमो स्विचेस हो गए, अलग अलग स्विचेस तुम लगाते हो कीबोर्ड में, या फिर कीबोर्ड अलग अलग स्विचेस के साथ आते हैं। वैसे ही तुम माउस के स्विचेस भी चेंज कर सकते हो। जी हाँ गाइस, अलग अलग तुम्हें अलग अलग फील चाहिए, तुम्हारा स्विच खराब हो गया माउस का, तुम्हें जो है वो कभी कभी डबल क्लिक इशू आ रहे हैं, वैसे तो इसमें डबल क्लिक इशू आएंगे नहीं, बट अगर मान लो बाई चांस आते हैं, या कि माउस में क्या खराब हो सकता है, माउस में या तो चूहा तुम्हारी तार कुतर दे या फिर तुम्हारा जो है वो स्विच खराब हो जाए, है ना, माउस का क्लिक काम ना करे, तो क्लिक के स्विचेस तुम इसमें चेंज कर सकते हो। तो ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग माउस आपके लिए रहेगा और अच्छे खासे सेंसर हर चीज़ है इसके अंदर, फ्लेक्सिबिलिटी ओपन है पूरा, तुम्हें इसके अंदर एक्स्ट्रा मतलब डेडिकेटेड रिव्यू देखो मेरा इसका, तुम देख सकते हो। अगर तुम्हें लेना है ये माउस ले सकते हो, बहुत अच्छा माउस है, ठीक है, और लाइट वेट भी है साथ ही साथ। और एसूस जैसे ब्रांड की तरफ से अगर तुम्हारा पूरा एसूस थीम पीसी है और तुम्हें एक अच्छा खासा माउस चाहिए, then ROG Keris तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन होने वाला है, तो इसको जाकर तुम ले सकते हो, बहुत अच्छा माउस है। नाउ यहाँ पे एक और ऑनरेबल मेंशन, वो है लॉजिटेक का G five O two Hero. अभी G five O two Hero बहुत अच्छा माउस है, ठीक है, बहुत ही अच्छा माउस है, मैं इसकी कोई बुराई कर ही नहीं रहा, बट आजकल जो नया ट्रेंड चल रहा है और जो एफ पी एस गेम्स की तरफ जो है बूस्ट आपको मिल रहा है, वैलोरेंट, सी एस, इस टाइप के जो भी गेम्स हैं तुम्हारे, वहाँ के लिए ये माउस अच्छा नहीं है। अब आप में से कई लोग आर्ग्यू करेंगे कि भाई जो है वो फलाना फलाना स्ट्रीमर इसको इस माउस से खेलता है, वो फलाना फलाना स्ट्रीमर खेलता है, तो मैं बोलूँगा गाइज कि हाँ स्ट्रीमर खेलते होंगे, बट वो फिर लॉजिटेक से स्पॉन्सर्ड भी होते हैं, ठीक है, वो स्पॉन्सर्ड बाय लॉजिटेक होते हैं। अगर तुम कॉम्पिटिटिव गेमिंग की तरफ जाओगे, जो भी बड़े बड़े टूर्नामेंट होते हैं, ठीक है, जो एफ पी एस गेम्स के तुम्हारे जो होते हैं ना, सी एस गो के टूर्नामेंट चल रहे हैं, वैलोरेंट के टूर्नामेंट चल रहे हैं, वहाँ कोई नहीं यूज़ करेगा जी फाइव ओ टू को। ज़्यादा से ज़्यादा अगर वो लॉजिटेक का कोई माउस यूज़ कर रहे हैं तो वो लॉजिटेक का कोई और light weight mouse यूज़ करेंगे, like G pro, G pro wireless, या फिर जी प्रो तुम्हारा जो super G pro X super light करके जो आया है वो, ठीक है। ज़्यादातर वो लोग जावी का माउस जो है वो यूज़ करते हैं। जावी का अगर तुम्हें मिल जाता है ले सकते हो, जावी का अभी जो है वो ईजिली अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं उसको रिकमेंड कर नहीं रहा, वरना इस माउस को कोई यूज़ नहीं करता। इस माउस को अगर तुम्हें, अगर तुम जी टी ए जैसे गेम खेलते हो या फिर Red Dead Redemption, Assassin's Creed, जहाँ पे मतलब तुम्हें मूवमेंट या फिर जिसे बोलो ना तुम कैरेक्टर को एंजॉय करते हो, एनवायरनमेंट को एंजॉय करते हो, ओपन वर्ल्ड गेम्स वगैरह टाइप हो गए, वहाँ के लिए तुम इस माउस को ले सकते हो। जो कॉम्पिटिटिव गेम्स होते हैं जहाँ पे तुम्हें फास्ट एकदम फ्लिक्स चाहिए, एकदम तुम्हें फास्ट मूवमेंट करना है, ये माउस हैवी है, मत लो। ऊपर से जितने बटन्स इसके अंदर है उस हिसाब से, जैसे तुम्हारे वो होते हैं ना गेम्स लाइक तुम सिविलाइजेशन खेल रहे हो, तुम डोटा खेल रहे हो, तुम आ, तुम्हारा एज ऑफ एम्पायर टाइप की गेम खेल रहे हो, या ऐसे गेम्स जहाँ पे कंट्रोल ज़्यादा है, जहाँ पे तुम्हें ये मल्टीपल बटन्स को तुम प्रोग्राम कर सकते हो, या फिर तुम एडिटिंग करते हो, लाइक मेरी तरह यूट्यूबर हो, तुम्हें जो है वो अलग अलग प्रोग्राम्स या फिर अलग अलग मैक्रोज जो है वो इसके अलग अलग बटन्स में तुम्हें प्रोग्राम करनी है, तुम उसके लिए मे भी इसको ले सकते हो, ठीक है। लेकिन गेमिंग के लिए अब जो है वो ज़माना गया। जी फाइव ओ टू अच्छा माउस है, अगर आपके पास है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बट ये काफ़ी हैवी है। अब कुछ लोगों को हैवी चीज़ें पसंद आती है, बट सबको नहीं आती। मुझे जो है वो light weight mouse जो है वो अच्छे लगते हैं, फास्ट मूवमेंट्स मिलता है, अच्छा खासा प्रिसीजन मिलता है, तो उसके लिए ये जो है ऊपर से तुम बोलोगे कि इसके अंदर वेट्स आते हैं, तो वेट से वो वेट बढ़ाने के लिए आते हैं, वो वेट कम करने के लिए नहीं आते। उन वेट्स को तुम निकालोगे तो भी ये हैवी है, ठीक है, और वेट बढ़ा के तो फ़ायदा है नहीं क्योंकि ऑलरेडी हैवी है। तो ये जो है वो इसलिए मैं इसको यहाँ पे रिकमेंड नहीं कर रहा, बट अगेन आप उस टाइप के गेम्स खेलते हो तो आप ले सकते हो, डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दूंगा, अभी ये सेल में चल रहा है, ठीक है। बढ़ते हैं अपने चौथे माउस की तरफ। तो चौथा माउस है यहाँ पे देखो, मैं कूलर मास्टर का MM720 रिकमेंड कर रहा हूँ। हनी शेल डिजाइन के साथ जो है ये आता है, इस टाइप का डिजाइन, और एक क्लॉ ग्रिप यूजर्स के लिए मेनली है। इसका एक और आता है MM711, अगर तुम उसको लेना चाहो तुम उसको भी ले सकते हो। 4490 की इसकी प्राइसिंग यहाँ पे दिखा रहा है। कलर ऑप्शन तुम्हें अलग अलग मिल जाते हैं वैसे इसके अंदर, ठीक है। अच्छा खासा माउस है, अच्छा सेंसर है, कूलर मास्टर जैसे ब्रांड की तरफ से आता है, फुल आरजीबी है, बट मुझे पर्सनली हनीकॉम्ब डिजाइन जो है वो पसंद नहीं है, ठीक है। तुम ग्लोरियस के भी माउस ले सकते हो, ग्लोरियस का model O minus, model D, ठीक है, तुम्हारा मॉडल ओ तुम्हें मिल जाता है, तुम उनको भी ले सकते हो, ठीक है। बट अगेन जिस प्राइस पे वो मिलते हैं उस प्राइस पे तुम्हें जो है वो light weight mouse चाहिए या कुछ और माउस चाहिए तो मैं बोलूँगा तुम रोग कैरिस चले चले जाओ। रोग कैरिस उनसे सस्ता मिलेगा क्योंकि वो पाँच पाँच हज़ार के मिलेंगे, वो तुम्हें चार हज़ार दो सौ कुछ का मिल रहा है, ठीक है। लाइट वेट है, स्वैपेबल स्विचेस हैं, असूस जैसे ब्रांड की तरफ से है, तो मैं बोलूँगा तुम मॉडल डी मॉडल ओ की तरफ क्यों जा रहे हो, रोग कैरिस की तरफ जाओ, या फिर कूलर मास्टर का ये वाला माउस ले लो, ठीक है। ये भी अच्छा खासा माउस है। डिज़ाइन तुम्हें देखने में थोड़ा वियर्ड लग रहा होगा बट कंफर्टेबल है अगर तुम एक क्लॉ ग्रिप यूजर हो तो। अगर तुम पाम ग्रिप या फिर कोई और हाइब्रिड ग्रिप यूजर हो तो बाकी माउस को चेक करो, एक बार कूलर मास्टर का ही MM711 चेक करो, ठीक है, वो भी एक अच्छा माउस है। बढ़ते हैं थोड़ा आगे, जिनको थोड़ा और एक्सपेंसिव बजट है उनके लिए यहाँ पे देखो मैं razer का Viper Ultimate, ठीक है। अगर तुम्हें wireless चाहिए, डॉकिंग सिस्टम जो ये कूल सा razer का आता है, ठीक है, अच्छी खासा सेंसर, अच्छा खासा माउस, सब कुछ चाहिए, देन ये जो है वो बहुत अच्छा माउस है। इस माउस से बेटर तुमको देखने को मिलेगा नहीं। आ, और भी माउस हैं जो कि इससे अच्छे में मिल जाएंगे वैसे तो टेक्निकली देखने को, बट ये बहुत अच्छा माउस है जिस प्राइस पे आ रहा है। ये बारह हज़ार इसकी जो है प्राइस यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा दे रखी है, वरना इससे थोड़ी हज़ार बारह सौ ये तुम कमी कर लो, ठीक है, दस हज़ार के आसपास या फिर थोड़ा सा ग्यारह के आसपास तुम देख सकते हो, लेकिन बारह हज़ार तो कुछ ज़्यादा ही है इसकी प्राइस यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो है वो काफ़ी अच्छा माउस है, अगर तुम लेना चाहो तुम इसको भी ले सकते हो, बहुत अच्छा माउस है। तो माउस का वेट ले लो, माउस का सेंसर ले लो, उसका लिफ्ट ऑफ डिस्टेंस ले लो, कुछ भी ले लो, तुम देख सकते हो यहाँ पे 74 ग्राम मात्र इसका वेट है, तो अच्छा खासा है, लाइट वेट है, सब कुछ है। तुम्हें ऊपर से wireless मिल जाता है, wireless में लाइट वेट थोड़ी वो चीज़ हो जाती है, एक्सपेंसिव वाली चीज़ हो जाती है, क्योंकि उसके अंदर बैटरी तुम्हें डालनी है माउस के अंदर, ठीक है, तो वो थोड़ा वेट लेती है, तो wireless को लाइट बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा माउस है अगर तुम इसको ले सकते हो। बाकी एक ऑनरेबल मेंशन जो कि मुझे अमेजॉन India पे मिला नहीं, जो कि अगर तुम लेना चाहो तुम वो ले सकते हो, जो कि है लॉजिटेक का ही G Pro super G Pro X super light है, जी प्रो सुपर लाइट एक्स जो भी उसका नाम है, ठीक है। बहुत अच्छा माउस है, मैंने जी प्रो नॉर्मल वाला यूज़ करा, सुपर लाइट वाला यूज़ नहीं करा, वही बहुत अच्छा माउस था, ठीक है। और ये जो सुपर लाइट वाला, ये तो और इनक्रेडिबल माउस है। अगर तुम इससे भी एक लेवल ऊपर जाना चाहते हो तो तुम उसकी तरफ जाओ, वो सबसे खतरनाक माउस होने वाला है, तुम्हारे लिए सबसे बेस्ट रहेगा। अगर तुम लॉजिटेक के फैन हो या फिर तुम्हें जो है वो एक्सपेंसिव माउस चाहिए या फिर थोड़ा एक एक्सपेंसिव और बेहतरीन चाहिए तो तुम उस माउस की तरफ जा सकते हो। तो उम्मीद है तुमको वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।